नमस्कार। जीवन में एक बात ध्यान रखना, जितनी गलतियां अपने जीवन में कर सको करना, एक नहीं हजार बार नहीं गलतियां करना। लोग कहते हैं आपको गलती नहीं करना चाहिए, मैं कहता हूं आपको गलती करनी है, हजार बार करना गलती, लेकिन काम जरूर करना, मेहनत जरूर करना, गलती करना, हजार बार गलती करना, लेकिन एक बात अवश्य ध्यान रखना, एक पॉइंट नोट कर लेना, आप हजार गलतियां करो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उन हजार गलतियों में एक भी गलती रिपीट मत करना। अगर आपने हजार गलतियां की अपने काम के दौरान में और अगर आपने एक भी गलती रिपीट नहीं की ना, दावा है मेरा आपसे, आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। हां, लेकिन आप गलतियां कर रहे हो और वही गलतियां बार बार रिपीट कर रहे हो ना, तो आपकी लाइफ बर्बाद है। आप जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ सकते हो। हर इंसान से गलती होती है। जब कोई इंसान नया काम करता है ना, कोई परफेक्ट नहीं होता, उससे गलती होगी, लेकिन जो इंसान अगर उस गलती को दोबारा रिपीट नहीं करता है ना, आपने कोई भी चीज, कोई भी प्रोडक्ट अगर बनाते हो, किसी का आविष्कार कर रहे हो, तो आपसे गलती कितनी बार होगी? एक बार होगी, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, दस बार, हजार बार हो जाएगी। अगर आप उस गलती को रिपीट नहीं करोगे तो नई गलतियां आखिर आपके सामने कितनी आएगी? एक न एक दिन उन गलतियों का अंत होगा, और जब उन गलतियों का अंत होगा ना, तो अंदर से अमृत निकलेगा और वह अमृत आपको विश्व में पहचान दिला के जाएगा। तो फुटबॉलर मैगी का नाम सुना होगा। मैगी अपनी सफलता का राज क्या बताते हैं? मैं अपने खेल के दौरान कितनी गलतियां करता हूं, लेकिन जब मैं अपना खेल खत्म होता है ना, उसके बाद मैं अपना खेल दोबारा देखता हूं और उसके बाद मैं वो गलतियां फाउंड करता हूं कि मैंने उस खेल के दौरान में क्या-क्या गलतियां की हैं। और जब नेक्स्ट मैच खेलने जाता हूं ना, उस नेक्स्ट मैच में वह गलतियां दोबारा नहीं दोहराता हूं। तभी आज मैं इस पोजीशन पर हूं। मेसी कहते हैं कि इंसान गलतियों को पुतला है, अगर वह खेलेगा नहीं तो गलती कैसे करेगा, उसको गलती का एहसास कैसे होगा? गलतियां तो करनी होगी इंसान को अगर आगे बढ़ना है। हां, लेकिन उस गलती को आप रिपीट मत करना। आप खेल के दौरान में दस गलतियां कर दोगे, पंद्रह कर दोगे, पच्चीस कर दोगे, अगर नया खेल खेल रहे हो उसमें वो पच्चीस गलतियां रिपीट नहीं करोगे तो क्या होगा? आप उस खेल में परफेक्ट हो जाओगे। थॉमस एडिसन बल्ब का आविष्कार किया था, पता उनकी स्टोरी आपको पता होगी। जब उन्होंने बल्ब का आविष्कार किया तो एक बार में कर दिया, नहीं। हजार बार कहते हैं उनकी जीवनी पढ़ लेना, उन-, उन्होंने जब बल्ब का आविष्कार किया था हजार बार उनसे गलतियां हुई, लेकिन उन्होंने कहा था कि हर गलती मेरी नहीं थी, हर गलती नहीं थी, मैंने कोई भी गलती को रिपीट नहीं किया। मुझे पता था अगर मैं किसी गलती को रिपीट करूंगा ना तो मैं ये आविष्कार नहीं कर पाऊंगा। इसलिए जीवन में कभी आगे बढ़ना है ना तो गलती को रिपीट ना करें। गलतियां करें, हजार करें, लेकिन गलती को रिपीट ना करें। परफेक्शन, किसी भी काम में परफेक्शन कब आता है? आप किसी भी काम में परफेक्ट कब होते हो? जब उस काम का आप निरंतर अभ्यास करते हो, और जब निरंतर अभ्यास करते हो तो निरंतर गलतियां होती है आपसे, और जब उन निरंतर गलतियों को आप दूर करते हो और उन गलतियों को रिपीट नहीं करते हो ना, तब परफेक्शन निकल के आता है। आप निरंतर अभ्यास करते हो और निरंतर उन गलतियों को वापस रिपीट कर रहे हो तो क्या परफेक्शन निकल के आएगा? नहीं, कभी नहीं निकल के आएगा। आप कभी भी परफेक्ट नहीं बन पाओ। एकलव्य, एकलव्य विश्व का सबसे बड़ा धनुर्धर कैसे बना? उसने बार बार बाण चलाए, बार बार बाण चलाए, हजार बार बाण टूटे, हजार बार उससे गलतियां हुई, लेकिन उन्होंने उस, उन एकलव्य ने कभी भी एक गलती को दोबारा रिपीट नहीं किया, और वह दुनिया के सबसे बड़े धनुर्धर बने। क्यों बने? क्योंकि उन्होंने कोई गलतियां रिपीट, रिपीट नहीं की। उन्होंने भी हजार गलतियां की। आप भी अपने काम में हजार गलतियां करो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन काम में उस गलती को रिपीट मत करो। कहते हैं ना, अगर आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं किसी विषय में तो आप ज्यादा मेहनत करो, अच्छे पढ़ाई करो और बार बार मेहनत करो। लेकिन अगर ये भी कहते हैं कि अगर आपको उस विषय में परफेक्ट बनना है ना, तो आप उस विषय को किसी दूसरे को पढ़ाओ। पढ़ाने से क्या होगा? आप किसी दूसरे को पढ़ाओगे तो आपसे गलतियां होगी और सामने वाले वो गलतियां आपकी सुधारेंगे, और जब गलतियां सुधारेंगे ना तो आप उस विषय में परफेक्ट बन जाते हो। कहते हैं ना, वो उस विषय का व्याख्याता है, वो उस विषय का लेक्चरार है। क्यों कहते हैं? क्योंकि उस विषय का उसको अथाह ज्ञान है। और अथाह ज्ञान कैसे हुआ? निरंतर अभ्यास करने से हुआ। और वह, वही अभ्यास किया और हजार बार अभ्यास किया और हजार बार वो गलतियां की, लेकिन उन गलतियों को रिपीट नहीं किया। एक बात जीवन में ध्यान रखना, आप कोई काम कर रहे हो करते रहना, हजार गलतियां हुई तो होते रहना। लोग, दस लोग उन गलतियों के बारे में बोलेंगे, आपको भला बुरा कहेंगे, कहने दो, बस आप उस गलती को रिपीट मत करना। और जब आपके अंत में उस, आपके उस काम से अमृत निकलेगा तो वही लोग जो आपको गलतियों के लिए भला बुरा कहते थे ना, वही लोग आपकी तारीफ करते हुए नहीं थकेंगे। इसीलिए ध्यान रखना कि गलती तो उसी से होती जो काम करते हैं। निकम्मों की जीवन तो सिर्फ दूसरों की गलतियां निकालने में निकल जाता है। इसीलिए जीवन में गलती से कभी डरना मत, लेकिन गलती से वही गलती दोबारा रिपीट मत करना।